बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, this is engineer Abdul Raheem. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Mesh Analysis. इस टॉपिक में हमने क्या करना है, इस टॉपिक में हमने Mesh Analysis के कंसेप्ट को यूज़ करते हुए mesh करंट्स को Find करना है। तो इसके कुछ स्टेप्स हैं, सबसे पहले उन स्टेप्स को देख लेते हैं। अगर हम उन स्टेप्स को समझ लेंगे तो हम कोई भी Mesh Analysis के क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं स्टेप नंबर वन। तो स्टेप नंबर वन में हमने क्या करना है, काउंट Mesh. कोई भी हमारे पास जो circuit गिवन होगा हमने देखना है उस circuit में कितने meshes हैं। Step number two, step number two में हमने क्या करना है, अज्यूम Current Direction. जब हमें पता चल जाए कि इस circuit में हमारे पास इतने meshes हैं, फिर उन meshes में हमने क्या करना है, Current की डायरेक्शन को अज्यूम करना है, जो कि ज़्यादातर हम क्लॉकवाइज करते हैं। Step number three, step number three में हमने क्या करना है, apply KVL and Ohm's law. Jin meshes पर हमने Current की डायरेक्शन को अज्यूम किया है उन meshes पर हमने KVL और Ohm's Law को अप्लाई करना है। तो ये हमारे पास थ्री स्टेप्स हैं, अगर हम इनको सीख लेंगे तो हम कोई भी क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर लेते हैं। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं जिससे इसको बेहतर समझने की कोशिश करते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पर हमारे पास ये circuit है, इस circuit पर हमने इन स्टेप्स को अप्लाई करना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं step number one. Step number one में हमने क्या करना है, काउंट meshes. ये जो हमारे पास circuit है इसमें हमने देखना है कितने meshes हैं। Mesh क्या होता है? Mesh एक ऐसा Loop होता है कि जिसके अंदर कोई branch नहीं होती। Branch को आप Resistor भी कह सकते हैं या कोई भी एलिमेंट कह सकते हैं। और Loop क्या होता है? Loop होता है एक Closed पाथ। तो इस circuit में सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Loop कितने हैं। Loop क्या होता है? एक Closed पाथ है। तो अगर आप ये देखेंगे हमारे पास पूरा एक Closed पाथ है, इसको आप Closed circuit भी कह सकते हैं। तो ये हमारे पास क्या है, एक Loop है। इसी तरह ये भी हमारे पास एक Loop है क्योंकि ये भी एक Closed पाथ है। और ये भी तीसरा हमारे पास फुल Loop, जिसे हम कंप्लीट Loop भी कह सकते हैं, ये पूरा एक Loop है क्योंकि ये भी एक Closed पाथ है। तो इस circuit में हमारे पास टोटल कितने Loop हैं? इस circuit में हमारे पास थ्री लूप्स हैं। लेकिन स्टेप नंबर वन में हमने लूप्स को काउंट ही नहीं करना, हमने meshes को काउंट करना है। Mesh मैंने आपको अभी बताया है कि एक ऐसा Loop होता है जिसके अंदर कोई branch नहीं होती। जैसे आप इस Loop को देखें, ये जो आपको एक Loop नज़र आ रहा है इसके अंदर आपको कोई branch, कोई Resistor वगैरह नज़र नहीं आ रही। तो ये Loop क्या है? ये Loop Mesh है। तो इसको मैं कह देता हूँ Mesh नंबर वन, इधर मैं लिख देता हूँ Mesh वन। इसी तरह अगर आप इस Loop को देखें, इस Loop के अंदर भी आपको कोई branch, कोई Resistor वगैरह नज़र नहीं आ रही, तो ये Loop भी क्या Mesh है। इसको मैं कह देता हूँ Mesh टू।
और जो आखिरी हमारे पास Loop है, इस Loop को अगर आप देखें, इस Loop के अंदर आपको एक branch नज़र आ रही है, यानी कि एक Resistor नज़र आ रही है, वो कौन सी है, 14 ओहम की। तो ये वाला जो Loop है ये Mesh नहीं है। तो इस circuit में हमारे पास कितने meshes हैं, इस circuit में हमारे पास 2 meshes हैं। तो इधर मैं लिख लेता हूँ 2। स्टेप नंबर 2 में हमने क्या करना है, अज्यूम Current Direction. जब हमें पता चल जाए कि इस circuit में हमारे पास इतने meshes हैं, उन meshes में हमने क्या करना है, Current की डायरेक्शन को अज्यूम करना है, जो कि हम क्या करते हैं, क्लॉकवाइज करते हैं। तो ये दो meshes हमारे पास, इसमें हम Current की डायरेक्शन को अज्यूम कर लेते हैं क्लॉकवाइज। इसको भी मैंने अज्यूम कर लिया क्लॉकवाइज। इनको हम कोई ना कोई नाम भी दे देते हैं। इसको मैं कह देता हूँ I one और इसको मैं कह देता हूँ आई टू। ये जो हमने Current की डायरेक्शन को अज्यूम किया है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ये जो हमारे पास Mesh 1 है, हमें नहीं पता इस पूरे Mesh में कौन सा Current गुजरा है। इस Mesh में जो 10 ओहम की Resistor लगी है, 14 ओहम की Resistor लगी है या Voltage Source लगा हुआ है, इसमें से गुजरने वाले Current का हमें नहीं पता। तो हमने खुद से अज्यूम कर लिया कि इसमें Current गुजरा है I one. Assume करने के बाद हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू को Find कर लेंगे, इसलिए हमने इसको अज्यूम किया है। इसी तरह अगर आप Mesh 2 में देखें, जो हमने Current I to को अज्यूम किया है, हमें नहीं पता इस पूरे Mesh में कौन सा Current गुजरा है, तो हमने अज्यूम कर लिया कि इस पूरे Mesh में आई टू Current गुजरा है। बाद में हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू को Find कर लेंगे। इसको मैं मज़ीद क्लैरिफाई कर देता हूँ करंट्स के सिंबल बना के। वो इस तरह के इस पूरे Loop में कौन सा Current गुजरा है, I one, वो भी क्लॉकवाइज। I one इस तरह गुजरा है। तो ये आप देख सकते हैं, इसको मैंने मज़ीद क्लैरिफाई कर दिया आपको कि इस पूरे Loop में I one Current इस तरह गुजरा है। इसी तरह Mesh 2 में भी हम कर लेते हैं। ये पहले मैं I one इधर लिख लूँ। अब हम Mesh 2 की तरफ चलते हैं। तो Mesh 2 में भी इस तरह Current गुजरा है आई टू, इसके भी हम मज़ीद सिंबल बना लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, हमने इसके मज़ीद सिंबल्स बना के इसको मज़ीद क्लैरिफाई कर लिया। तो अब चलते हैं स्टेप नंबर 3 की तरफ। स्टेप नंबर 3 में हमने क्या करना है, अप्लाई KVL। KVL हमने किस पर अप्लाई करना है, ये जो हमारे पास meshes हैं, इन meshes पर हमने क्या करना है, KVL को अप्लाई करना है। KVL को अप्लाई करेंगे तो हमारे पास इन दोनों Mesh की इक्वेशन आ जाएगी। उन इक्वेशंस को हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास I one और आई टू की वैल्यू आ जाएगी। तो सबसे पहले हम अप्लाई करते हैं Mesh 1 पर KVL। तो इधर मैं लिख लेता हूँ Mesh 1। तो अब हम क्या करते हैं, KVL को अप्लाई करते हैं। KVL क्या होता है, KVL के मुताबिक किसी भी Mesh या Loop में ऑल वोल्टेजेस का सम इक्वल टू Zero होता है। यानी कि Loop के अंदर जितने भी वोल्टेजेस आते हैं उनको हमने क्या करना है, सम करना है और इक्वल टू कर देना है Zero के। तो अब हमने क्या करना है, इस पूरे Mesh में ट्रैवल करना है। ट्रैवलिंग के दौरान जितने भी वोल्टेजेस आएंगे उनको हमने क्या करना है, सम करते जाना है और लास्ट पे क्या कर देना है, इक्वल टू Zero कर देना है। और हमने इस पूरे Mesh में ट्रैवल किस डायरेक्शन में करना है, हमने Current की डायरेक्शन में ट्रैवल करना है। तो कोई भी एक पॉइंट को सिलेक्ट कर लेते हैं जहां से हम ट्रैवल करना शुरू होंगे और ट्रैवलिंग पूरी करने के बाद हमने उसी पॉइंट पर आकर रुक जाना है। तो इस पॉइंट को मैं सिलेक्ट करता हूँ, Current की डायरेक्शन में मैंने क्या करना है, ट्रैवल करना है। तो यहाँ से मैं ट्रैवल करना शुरू हुआ तो सबसे पहले मेरे पास आता है 10 वोल्ट का Voltage Source.
अगर आप देखें मैं इस Voltage Source के कौन से टर्मिनल से एंटर हो रहा हूँ, मैं नेगेटिव टर्मिनल से एंटर हो रहा हूँ, तो साइन मेरे पास आ जाएगा नेगेटिव। और Voltage Source की वैल्यू क्या है, Voltage Source की वैल्यू है टेन वोल्ट, तो इधर आ गया टेन। उसके बाद मैं आगे चला, आगे मेरे पास आती है टेन ओहम के Resistor. तो सबसे पहले तो इसका साइन देख लेते हैं, इधर हमने पॉजिटिव डालना है कि नेगेटिव डालना है। तो आपने एक बात हमेशा याद रखनी है, करंट Resistor में जिस टर्मिनल से एंटर होता है उस टर्मिनल पर पॉजिटिव साइन आ जाता है। I one जो हमने ये अज्यूम किया है ये Resistor के किस टर्मिनल से एंटर हो रहा है, इस टर्मिनल से, तो इधर क्या आ जाएगा पॉजिटिव, और दूसरे टर्मिनल पे क्या आ जाता है नेगेटिव। और हम जो ट्रैवलिंग है करंट की डायरेक्शन में कर रहे हैं तो हम Resistor के कौन से टर्मिनल से एंटर हो रहे हैं, पॉजिटिव टर्मिनल से, तो साइन तो हमारे पास आ गया पॉजिटिव। उसके बाद हमने क्या करना है, टेन ओहम के वोल्टेज लिखने हैं। टेन ओहम के वोल्टेज तो हमें नहीं पता, तो हमने क्या करना है, Ohm's Law को अप्लाई करना है। Ohm's Law के मुताबिक V is equal to I multiply by R। ये सिंपल सा फॉर्मूला जो कि हमने अप्लाई करना है। आर तो हमें पता है वो क्या है टेन ओहम, तो इधर आर की जगह पे आ गया टेन। और आई की जगह पर हमने क्या लिखना है, आई की जगह पर हमने टेन ओहम के Resistor में से गुजरने वाला करंट लिखना है, जो कि हमने अज्यूम किया हुआ है वो क्या है I one, यानी टेन ओहम के Resistor में से कौन सा करंट गुजरा है I one, तो आई की जगह पर आ जाएगा I one. I one multiply by ten, ये हमने Ohm's Law को अप्लाई कर लिया। तो आगे चलते हैं, आगे चले इस Mesh में तो हमारे पास आती है फोर्टीन ओहम की Resistor, तो इसके भी हमने वोल्टेज फाइंड करने हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं साइन कौन सा आएगा। I one current इस टर्मिनल से एंटर हो रहा है इस Resistor के, तो इधर आ जाएगा पॉजिटिव और दूसरे टर्मिनल पर आ जाएगा नेगेटिव। और हम भी करंट की डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे हैं तो हम इस Resistor के कौन से टर्मिनल से एंटर हो रहे हैं, पॉजिटिव टर्मिनल से, तो इधर क्या आ जाएगा पॉजिटिव। अब इस पर Ohm's Law अप्लाई करेंगे, आर की जगह पे तो आ गया मेरे पास फोर्टी, और आई की जगह पर क्या आएगा, आई की जगह पर मैंने फोर्टीन ओहम में से गुजरने वाले करंट को लिखना है। इस Resistor में अगर आप एक चीज़ नोट करें, इस Resistor में सिर्फ एक करंट नहीं गुजरा, यानी इस Resistor में सिर्फ I one current नहीं गुजरा, इस Resistor में Mesh टू का करंट भी गुजरा है। Mesh टू का करंट कौन सा, आई टू, ये आप देख सकते हैं। और अगर आप इन दोनों करंट की डायरेक्शन को देखें, दोनों करंट की डायरेक्शन के ऑपोजिट है। I one ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है और आई टू नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है। अगर हम इन दोनों करंट को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास फोर्टीन ओहम का एक्चुअल करंट आ जाएगा। तो अब बात यह है कि हमने किस करंट को किस में से माइनस करना है, यानी I one को आई टू में से माइनस करना है कि आई टू को I one में से माइनस करना है। तो ये बिल्कुल सिंपल सा तरीका, आपने ये याद रखना है कि जिस Mesh की आप इक्वेशन लिख रहे होगे उस Mesh के करंट को आपने क्या कर देना, ऑपोजिट करंट से माइनस कर देना है। तो इस वक्त हम किसकी इक्वेशन लिख रहे हैं, Mesh वन की इक्वेशन लिख रहे हैं। तो Mesh वन का करंट कौन सा, I one, तो I one को माइनस कर देना है आपने ऑपोजिट करंट आई टू से। तो ये हमारे पास आ गया I one minus I two, ये इस Resistor का करंट आ गया आई की जगह मल्टीप्लाई बाय फोर्टी।
तो आगे हम चलते हैं Mesh या Loop में। तो जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहाँ पर ही हम वापस आ गए। तो Loop हमारे पास कंप्लीट हो गया। तो ऑल वोल्टेजेस का सम हमने कर लिया, एंड पर हमने क्या करना है, इक्वल टू ज़ीरो डाल देना है। तो ये हमारे पास आ गई Mesh वन की इक्वेशन। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। माइनस टेन एज इट इज आ जाएगा, प्लस भी एज इट इज आ जाएगा। Ten multiply by I one, इसको हम कह देते हैं टेन आई वन। उसके बाद इसको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं फोर्टीन को, तो ये हमारे पास आ जाएगा fourteen I one minus forty I two is equal to zero. ये minus ten as it is आ गया। टेन आई वन और फोर्टी आई वन ये हो जाएगा फिफ्टी आई वन, ये fifty I one minus forty I two is equal to zero. तो इसको हम कह देते हैं इक्वेशन वन। Mesh वन की इक्वेशन भी कह सकते हैं या इक्वेशन वन भी कह सकते हैं। अब हमने क्या करना है, Mesh टू पे KVL को अप्लाई करना है। तो Mesh टू में भी कोई एक पॉइंट को सिलेक्ट कर लेते हैं जहाँ से हमने ट्रैवल करना शुरू करना है। मैं इस पॉइंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से मैं ट्रैवल करना शुरू हुआ करंट की डायरेक्शन में। तो सबसे पहले मेरे पास आती है ट्वेंटी ओहम की Resistor. साइन कौन सा आएगा, साइन आपको पता है पॉजिटिव ही आएगा, क्योंकि Resistor में करंट जिस टर्मिनल से एंटर होता है उस टर्मिनल पर पॉजिटिव आ जाता है और दूसरे टर्मिनल पर नेगेटिव आ जाता है। और हम करंट की डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे हैं, इसका मतलब हम Resistor के कौन से टर्मिनल से एंटर हो रहे हैं, पॉजिटिव टर्मिनल से। तो साइन तो हमारे पास आ गया पॉजिटिव। हमने इसके अब क्या करना है, वोल्टेज लिखना है, Ohm's Law को अप्लाई करना है। V is equal to I R, R की जगह पर हमारे पास आ गया ट्वेंटी और आई की जगह पर क्या आ जाएगा, इस Resistor में से कौन सा करंट गुजरा है, आई टू, जो कि हमने अज्यूम किया हुआ है। तो आई की जगह पर आ गया I two, I two multiply by twenty. आगे हम चलते हैं इस Loop में या इस Mesh में। तो आगे हमारे पास आता है ट्वेंटी वोल्ट का Voltage Source, और हम इस Voltage Source से कौन से टर्मिनल से एंटर हो रहे हैं, हम इस Voltage Source के पॉजिटिव टर्मिनल से एंटर हो रहे हैं। तो साइन हमारे पास क्या आ जाएगा, पॉजिटिव, और Voltage Source की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी वोल्ट, तो इधर आ जाएगा ट्वेंटी। आगे चलते हैं, आगे हमारे पास आती है फोर्टी ओहम की Resistor. तो करंट Resistor में जिस साइड से एंटर होता है उधर पॉजिटिव आ जाता है, दूसरी साइड पर नेगेटिव आ जाता है। और हम करंट की डायरेक्शन में ट्रैवलिंग कर रहे हैं, इसका मतलब हम Resistor के पॉजिटिव टर्मिनल से ही एंटर हो रहे हैं, तो साइन हमारे पास आ गया पॉजिटिव। फोर्टीन ओहम के हमने वोल्टेज लिखने हैं, Ohm's Law को अप्लाई करेंगे, आर की जगह पे आ गया फोर्टी, आई की जगह पर क्या आएगा, इस Resistor में कितने करंट गुजरे हैं हमें पता है, इस Resistor में दो करंट गुजरे हैं, आई वन और आई टू, और दोनों की डायरेक्शन क्या ऑपोजिट है, दोनों को हमने सब्ट्रैक्ट करना है। किसको किस में से करना है वो हम देखेंगे कि हम किस Mesh की इक्वेशन लिख रहे हैं। इस बार हम लिख रहे हैं Mesh टू की इक्वेशन, और Mesh टू का करंट कौन सा है, आई टू। तो आई टू को अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे आई वन में से, तो ये I two minus I one, यानी जिस Mesh की इक्वेशन लिखनी है उस Mesh के करंट को सब्ट्रैक्ट कर देना है ऑपोजिट करंट से। तो Loop या Mesh में मजीद आगे चलते हैं। इसके बाद जहाँ से हमने शुरू किया था वहाँ पर ही हम वापस आ गए, तो ये हमारे पास Loop कंप्लीट हो गया। ऑल वोल्टेजेस का सम हमारे पास आ गया, इसको इक्वल कर देना लास्ट पे हमने किसके, ज़ीरो के। इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं। I two multiply by twenty ये हमारे पास हो गया twenty I two plus twenty as it is आ जाएगा, प्लस इसको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं forty I two minus forty I one, इसको आगे मैं लिख लेता हूँ ट्वेंटी आई टू और फोर्टी आई टू, ये हमारे पास कितना हो जाएगा सिक्सटी आई टू। उसके बाद ट्वेंटी एज इट इज़ आ जाएगा और उसके बाद माइनस फोर्टी आई वन भी एज इट इज़ आ जाएगा। तो ये हमारे पास इक्वेशन टू आ गई। इसको हम Mesh टू की इक्वेशन भी कह सकते हैं। तो दोनों meshes की हमारे पास इक्वेशन आ गई है। अब हमने इसको क्या करना है, इसको हमने सिंपली मैथमेटिकली सॉल्व करना है। जब हम इसको मैथमेटिकली सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आई वन और आई टू की वैल्यू आ जाएगी, जो कि हमने आज के इस टॉपिक में करना भी ये था। तो नेक्स्ट पेज पर हम इन दोनों इक्वेशंस को लिख के इसको मैथमेटिकली सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं नेक्स्ट पेज पर हमने इन इक्वेशंस को सॉल्व कर लिया है। इक्वेशंस को सॉल्व करने के बाद आई वन हमारे पास क्या आया, आई वन हमारे पास आया minus zero point one four two three ampere और आई टू हमारे पास क्या आया, आई टू हमारे पास आया minus zero point four two eight five ampere. तो ये दोनों हमारे पास आंसर्स आ गए हैं। और अगर मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये आई वन की वैल्यू और आई टू की वैल्यू हमारे पास नेगेटिव जो निकली है, इसका क्या मतलब है? तो पीछे क्वेश्चन में वापस चलते हैं और मैं आपको इसका मतलब बताता हूँ। आई वन की वैल्यू और आई टू की वैल्यू जो नेगेटिव निकली है, इसका मतलब यह है कि जो हमने Current की डायरेक्शन को अज्यूम किया है, ये हमने उलट Current की डायरेक्शन को अज्यूम किया है। यानी इस Loop में जो Current है वो क्लॉकवाइज नहीं ट्रैवल कर रहा है, इस Loop में जो Current है वो एंटी क्लॉकवाइज ट्रैवल कर रहा है। नेगेटिव का जो साइन है वो यही बता रहा है। इसी तरह Mesh टू की Current की वैल्यू भी जो नेगेटिव निकली है, उसका मतलब ये है कि जो आई टू की वैल्यू हमने अज्यूम किया क्लॉकवाइज, ये क्लॉकवाइज नहीं है, ये एंटी क्लॉकवाइज है। नेगेटिव साइन सिर्फ डायरेक्शन को इंडिकेट करता है कि हमने डायरेक्शन जो है गलत ली है, यानी कि ऑपोजिट ली है, लेकिन उससे वैल्यू पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी उसका मैग्नीट्यूड जो हमारे पास आई वन और आई टू का निकला है वो हमारा बिल्कुल ठीक निकला है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।